नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey और हमेशा की तरह फिर से आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूं आधुनिक भारत के इतिहास की अगली श्रृंखला को या अगली कड़ी को लेकर के। और ये श्रृंखला का दसवां भाग है और इस दसवें भाग में हम धीरे धीरे करके आ, उन शक्तियों के बारे में जान रहे हैं जो मुगलों से स्वायत्त हो चुकी हैं और धीरे धीरे करके अपने आप को एक नए आ, कह सकते हैं कि राज, राज्य क्षेत्र के रूप में या क्षेत्रीय शक्तियों के रूप में उभर के सामने आ रही है। इसी क्रम में कल हमने हैदराबाद और साथ ही साथ बंगाल के नवाबों के बारे में जानकारी ली थी और ये समझने का प्रयास किया था कि किस तरीके से इन दोनों राज्यों का उदय हुआ था। इस क्रम को आज हम आगे बढ़ाएंगे और मुख्य तौर पर यह समझने का प्रयास करेंगे कि अवध का सृजन जो है या उदय जो है वो मुगलों से मुक्त होकर के किस प्रकार से हुआ है। परंतु एक नई परंपरा की मैं आज से शुरुआत कर रहा हूं अपने इस लेक्चर में। कोशिश करूंगा कि शायद आपको ये ठीक लगे, उचित लगे। लेक्चर की शुरुआत में मैं देख रहा हूं कि जब हम लोगों के जो लेक्चर्स डिलीवर होते हैं तब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स उसे बहुत ध्यान से शुरुआत से लेके अंत तक बने रहते हैं सेशन में और बहुत अच्छी तरीके से उसे पढ़ते हैं, जानते हैं और समझते हैं। इस दौरान स्टूडेंट्स के मन में कई सारे प्रश्न आते हैं, तो उन प्रश्नों को दूर करने के लिए मैं आपके समक्ष आज जो कल आप लोगों के मन में प्रश्न थे उनको एक बार पढ़ करके सुनाता हूं और उसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास करता हूं। कुछ लोगों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपने जो जो उनको प्रॉब्लम्स आई हैं उन प्रॉब्लम्स को हमारे समक्ष रखा है और हमारा ये कर्तव्य है कि हम आपके उन प्रॉब्लम्स को, उन समस्याओं को दूर करें। तो सेशन की शुरुआत में पहले यही करते हैं और उसके बाद जो है हम आपको आगे की चीज़ बताने का प्रयास करेंगे। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था कि सर निज़ामुल मुल्क जो है वो इतने कॉम्पिटेंट थे तो देश की गद्दी पर आ, काबिज क्यों नहीं कर लिया उन्होंने। मतलब ये एक स्टूडेंट्स के मन में ये बात आ रही है। कल जब हमने, ये बहुत अच्छी बात है, इस तरीके की चीज़ें जो है दिमाग में आते रहनी चाहिए आप लोगों के, और ये एक बहुत अच्छी बात है कि आप चीज़ों को सोच समझ पा रहे हैं, जान पा रहे हैं। अगर इस क्रम में हम समझने का प्रयास करें तो कल हमने बंगाल के बारे, आपको हैदराबाद के बारे में बताया था। हैदराबाद हैदराबाद जो राज्य है उसका उदय जो है वो किस प्रकार से हुआ, इसमें निज़ामुल मुल्क का नाम आया और आपने देखा कि किस तरीके से निज़ामुल मुल्क जो है वो स्वायत्त हो गया था मुगल सल्तनत से। तो प्रश्न ये मन में आया किसी स्टूडेंट के कि अगर ये स्वायत्त हो गया था तो फिर उसने मतलब मुगल जो साम्राज्य था उसी को ही कब्जा क्यों नहीं कर लिया, साम्राज्य के तौर पर वो हैदराबाद क्यों निकल गए। देखिए, आप इस पॉइंट को थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए कि जो लोग मुगलों के सत्ता से अलग हो रहे हैं, ये मुगल साम्राज्य है, काफी बड़ा साम्राज्य है और इसके अंदर छोटे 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 सामंत हैं।
ठीक है, इनको समझने का प्रयास कीजिएगा। ये छोटे छोटे सामंत हैं जो काफी समय तक मुगल साम्राज्य के प्रति वफादार रहे हैं, लेकिन मुगल साम्राज्य में धीरे धीरे जिस प्रकार की गिरावट आ रही है, प्रशासनिक जो पकड़ होनी चाहिए वो नहीं हो रही है, दूरदर्शिता नहीं देखने को मिल रही है, सैन्य शक्ति कमजोर हो रही है, राजनीति कूटनीति का जब अभाव है, और इन लोगों की जो बात मान करके मैंने बताया था कि मुगल सल्तनत जो है वो जो केंद्रीय शासन है वो इन सामंतों, भू राजस्व के अधिकारियों, जमींदारों, बड़े बड़े जो जो सरदार हैं, उन सब के दोनों के आपसी संतुलन से चलता था। और जब इन आपसी संतुलन में सामंतों की बात न मानने के लिए मुगल सल्तनत जब तैयार हो रही है, तो ये एक आ, मतलब समझ में आ रही है बात कि भैया हमारी बात नहीं मान रहे तो हम इनसे पृथक हो जाएंगे। तो अब पृथक होकर के एक तो ये अपने जहां पर ये जहां से बिलोंग करते हैं वहां जाने का प्रयास करते हैं और वहां अपना स्वतंत्र राज्य स्टैब्लिश करना चाहते हैं। जैसे कि आप मान लेते हैं कल को विदेश में कहीं जाएं, वहां नौकरी करें और वहां आपको उस तरीके की ग्रो नहीं दिखाई दे, तो आप वापस कहाँ आएंगे? उसी जगह किसी दूसरी कंपनी को ढूंढने के बजाय आपको लगेगा यार इससे अच्छा इंडिया चलते हैं वापस, वहीं पे अपना सब कुछ है, वहीं अपनी कंपनी खोलेंगे, वहीं चलाएंगे। तो एक ये छोटी सी सोच जो है ये भी काम करती है। दूसरा, क्योंकि ये काफ़ी समय तक मुगलों के वफादार रहे थे, तो इतना आसान नहीं होता है जब आप किसी के प्रति इतने वर्षों से वफादार हो। मैंने बताया था कि इनके जो पूर्वज हैं वो भी मुगलों के दरबार में ही थे और समरकंद से बिलोंग करते थे, सब चीज़ें मैंने बताई थी कल। तो इतना आसान नहीं होता है कि आप उसके प्रति विद्रोह करें। एक तो नैतिक रूप से आप विद्रोह नहीं कर पाते हैं, इनका नैतिक व्यक्ति व्यक्तित्व जो है वो काफ़ी ऊंचा है, ये भी बात भी है। साथ ही साथ तमाम सारे कह सकते हैं कि बंदिशें होती हैं, इनको नवाबों ने ही भेजा था। ऐसा नहीं है कि जब हैदराबाद स्वतंत्र हुआ या हैदराबाद का निज़ामुल मुल्क ने जब नींव रखा या उसका साम्राज्य का जब चीज़ें शुरू करी तो एकदम पृथक होकर के आमने सामने युद्ध करके सारी चीज़ें रखी। वो एज अ गवर्नर ही यहाँ पर आया और अपने अनुकूल स्थितियां करी। निज़ाम के खिलाफ मुगल हाथ क्यों नहीं डाल रहे थे? क्योंकि निज़ाम धीरे धीरे अपनी शक्ति को मजबूत कर चुका था और कहीं ना कहीं इसकी जिन चीज़ों को वो लागू करने की बात करता था उन चीज़ों को वो हैदराबाद में लागू करके उसे उच्च स्थान तक ले जा रहा था, और जबकि उन्होंने ये बात नहीं मानी थी। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एक मन में भी ये होता है कि भाई कैसे विद्रोह करें, तो एक ये भी इम्पैक्ट काम करता है। दूसरी बात यह है कि भले ही मुगल कमजोर हो चुके थे, अगर आप वो कहते हैं ना कि जिसको एक कहावत कही जाती है कि भाई हमारा हमारे घर में पिता कितने भी खराब हो, हमारे घर में दादाजी कितने भी खराब हो, पर हैं तो हमारे पिताजी ही दादाजी ही। बाय द वे कभी कभी ऐसा हो जाता है कि माता पिता गलतियां करते हैं, या फिर कुछ ऐसे माता पिता भी होते हैं जो मतलब अपने बच, मतलब हो सकता है कभी उनसे कोई गलती होती हो, तो ऐसे संदर्भ में बच्चे क्या सोचते हैं, क्या उनका पूरा पुरजोर विरोध करना शुरू कर देते हैं? उन्हें अपने माता पिता या दादा दादी के द्वारा जो बनाए गए रूल्स हैं उनके इतर अपने रूल्स बना करके अपने परिवार को बड़ा करने का इच्छा होने लगती है। तो वो करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने माता पिता से विद्रोह करना शुरू कर देंगे। तो कुछ उसी तरीके की चीज़ें पेरेंटल अप्रोच टाइप का है, तो ये भी एक काम करता है, एक फैक्टर काम करता है जिसकी वजह से ये ऐसा नहीं किए, ठीक है। और उसके बाद जब इन्होंने अपना शासन स्टैब्लिश किया तो भाई आप आप अगर अपना हैदराबाद में शासन स्टैब्लिश करके मुगलों के खिलाफ ताकत को आजमाते तो भले ही मुगल कमजोर थे, लेकिन उस वक्त आप मुगल विरोधी होते और जो जो लोगों के मुगलों के से के साथ अच्छे बुरे जैसे संबंध थे वो संबंध मुगलों के लिए स्ट्रांग पावर का काम कर सकते थे एट अ टाइम। वो कहते हैं ना, हम अपने घर वालों को चाहे जितना बोलना बोले, बाहर वाला कोई बोलेगा तो हम उसको देख लेंगे, तो वहां यूनिटी बन जाती है। तो उस यूनिटी के खिलाफ कोई खड़ा भी हो सकता था। तो आप ना तो मुगल को पा पाते या यानी कि केंद्रीय सत्ता पा पाते, और ना ही जो आप स्वायत्त सत्ता स्टैब्लिश करना चाहते थे ना ही वो कर पाते। तो ऐसे कई सारे फैक्टर्स जो मैंने आपको बताया वो काम करते हैं इसके पीछे। आई होप कि आपको आपके आंसर का जवाब, क्वेश्चन का आंसर जो है वो मिल गया होगा। एक और स्टूडेंट ने एक और प्रश्न पूछा कि क्या कोई मुझे बताएगा कि सरदेशमुखी कितना कर होता था? और मैंने आपको बताया कि जब मर, मराठों की शक्ति भी जब धीरे धीरे करके बढ़नी शुरू हुई तो उन्होंने विजित प्रदेशों के ऊपर, तो ये तो एक व्यक्ति का आंसर हो गया। दूसरा प्रश्न था चौथ और सरदेशमुखी को लेकर के। चौथ और सरदेशमुखी के बारे में हम पढ़ेंगे आगे जब हम लोग मराठा के बारे में पढ़ रहे होंगे, लेकिन फिर भी क्योंकि क्वेश्चन किया है तो चौथ जो है इसके बारे में कोई क्लियरिटी नहीं है कि वास्तविक रूप में किससे लिया जाता था। चौथ जो है वो लिया जाता था, ऐसा माना जाता है कुछ इतिहासकारों के द्वारा, ऐसा माना जाता है कि चौथ जो है वो जो भी राज्य है जो जिसके ऊपर ये लगाया जा रहा है उस राज्य की कुल उपज का, राज्य की कुल उपज का एक चौथाई होता था। और अक्सर ये उस राज्य पर लगाया जाता था जिस राज्य को मराठों द्वारा संरक्षण प्राप्त हो, सुरक्षा प्राप्त हो, या फिर मराठों के आक्रमण से अगर कोई बचना चाह रहा है और उसने मराठों से संधि करी है तो उस बचाव के लिए माना जाएगा कि आप हमारे विजित प्रदेश हैं एक तरीके से, तो आपको अपनी उपज का एक चौथाई देना पड़ेगा। तो ये होता था चौथ। और इसी तरीके से सरदेशमुखी जो है, ये चौथ और सरदेशमुखी मराठों की ही पद्धति है कर की। ऐसा माना जाता है कि जो सरदेशमुखी है वो कौन है, वो राजा ही है एक तरीके से। सरदेशमुखी मतलब वो व्यक्ति, सरदेशमुख उसे कहेंगे जो अपने राज्य की जनता को पाल रहा है। तो राज्य का शासक राज्य की जनता को पाल रहा है, उसके एवज में वो अपने प्रजा से, अपने शासन क्षेत्र से उसकी कमाई का दसवां हिस्सा लेने का हकदार होता है। ऐसा सरदेशमुखी लेने के पीछे मकसद माना जाता है। तो सरदेशमुखी जो है वो एक बटे दस भाग होता था, जो आपकी कमाई होगी, जो आपकी उपज होगी, जो आप रेवेन्यू देंगे।
अपने लिए जो कलेक्ट करेंगे उसका एक बटे दसवां भाग आपको राजस्व में जमा करना पड़ेगा। तो इसको बोला जाता था, इसको बोला जाता था सरदेशमुखी। तो आई होप कि आपको ये दोनों पॉइंट भी क्लियर हो चुके होंगे। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स के और भी मैं कमेंट देख पा रहा हूं जिसमें स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जरूर करवा दीजिए टॉपिक वाइज, इससे सब्जेक्ट्स की मेंस की क्लैरिटी हो जाएगी और रेगुलर प्रैक्टिस होती रहेगी। तो इसके लिए मैं आपको बता सकता हूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए दोपहर 12 बजे सेशन चलता है पीवाईक्यू का ही, ठीक है। और इसमें अलग अलग टॉपिक और अलग अलग सब्जेक्ट के according per day live sessions होते हैं, तो आप वहां पर जुड़ करके अपनी इन समस्याओं को से निजात पा सकते हैं। साथ ही जब चैप्टर का अंत होता है तो मैं आपको प्रश्न देता ही हूं चैप्टर से रिलेटेड, ना कि रोज के टॉपिक से रिलेटेड। तो जब ये चैप्टर आज का कंप्लीट होगा तो जब कंप्लीट होगा तब उसके ऊपर क्वेश्चंस देंगे और मेंस के प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी देते हैं, और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने हमें उसके जवाब भी दिए। साथ ही साथ एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा है कि सर spectrum की जो बुक है उससे आप पढ़ाते हैं, लेकिन उसमें मैटर जो है, जो जो चीज़ आप पढ़ाते हैं वो उस बुक से इधर उधर होता है। तो मैं आपको बता दूं कि मैं मैं आपको पहले ही सेशन की शुरुआत में बोल चुका हूं, यहाँ पर spectrum का मतलब हम सिर्फ spectrum को ही लेकर के नहीं चल रहे हैं, हम आपको एक माध्यम बता रहे हैं कि अगर आप उसको भी पढ़ेंगे तो जो मैं चीज़ें बता रहा हूं वो आपको कनेक्ट होती हुई वहां दिखाई देंगी। अब इसके कई सारे सोर्सेज हैं जिस लेक्चर को मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ। इसमें मैं आप आप देखोगे कुछ चीज़ें spectrum, आप spectrum भी पढ़िए, आप एनसीईआरटी भी पढ़िए, डिफरेंट डिफरेंट राइटर्स की बुक हैं जिनको पढ़ने के बाद, हमारे अपने खुद के अनुभव के बाद, विपिन चंद्रा जी की बुक लेने के बाद, इन तमाम सारे जो सोर्सेज हैं उनको लेकर के जो आपके लिए उचित प्रबंधन होता है इस टॉपिक को कराने का, वो मैं यहाँ पर करके आपको देता हूँ। ठीक है, तो आई होप कि आप इसके अकॉर्डिंग नोट्स बनाएं और फिर spectrum को रिवाइज करें, तो उसमें जो पॉइंट्स लिखे हुए हैं वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगे। इन एडिशन आपको दूसरे पॉइंट्स भी मिलेंगे जो उसमें नहीं लिखे हुए हैं। ठीक है, आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स की तरह एक स्टूडेंट ने यहाँ पर लिखा हुआ है कि सर पेन को थोड़ा सा डार्क कर लीजिए। देखिए भाई, डार्क करने की स्थिति में मैं आपको दिखा दूं, यही कलर से हमारे, या तो हम रेड पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हम यहाँ पर ब्लू या फिर ब्लैक का इस्तेमाल करते हैं। बाकी सारे तो कोई डार्क है नहीं, ये येलो ले नहीं सकते, है ना। तो ये पेन का जो झंझट है, ये यूपीएससी एस्पिरेंट्स जो हैं उनके मन में ये सब चीज़ों की दुविधा नहीं आनी चाहिए। एटलीस्ट पेन नहीं दिख रहा है सर, बोर्ड वाइट कर लीजिए, बोर्ड ब्लैक कर लीजिए, ये सब छोटी मोटी जो चीज़ें हैं ना, इससे थोड़ा बाहर आइए। ये वनडे एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं हो रही है। सर आप अच्छा नहीं बोलते हैं, सर आप अच्छा बहुत बोलते हैं, तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं, इससे थोड़ा बाहर आइए। आपका और मेरा सिर्फ एक संबंध है और वो ये है कि मैं आपको आपको चीज़ें बता रहा हूँ जिसको जिससे कि आप अच्छे तरीके से जो पढ़े हुए हैं कभी उसको रिवाइज कर सकें या जो नए तरीके से सीख रहे हैं वो सीख सकें।
आपका हमसे संबंध ये है कि आप उन चीजों को ठीक तरीके से समझें। तो हम सभी को खुश नहीं कर सकते, स्वाभाविक सी बात है, और सभी हमसे संतुष्ट भी नहीं हो सकते, लेकिन प्रयास होता है कि हम मैक्सिमम को खुश और संतुष्ट कर सकें अपने इन सारी चीजों से। तो चलिए अब करते हैं लेक्चर की शुरुआत। कुछ जो समस्याएं थी वो हमने आपकी ले ली हैं और शायद किसी ने जो प्रश्न पूछे हैं वो हमने आपको यहां पर बता दिए। आज के सेशन में आज के सेशन में जो चीज आप पूछेंगे उससे संबंधित चीजें हम आपको कल के सेशन में बता देंगे। फिर इसी तरीके से तो प्रश्न पूछते रहिएगा, उत्तर आपको इसी तरीके से मिलते रहेंगे। ठीक है, निराश मत होइए, नोट्स बनाइए बढ़िया तरीके से। ठीक, चलिए करते हैं लेक्चर की शुरुआत। और ये मैं आपको बता दूं, हम यहां पर इकाई दो में हैं और इकाई दो में हम इन सारी चीजों को कवर कर रहे हैं जो इसमें लिखी हुई। और इस क्रम में अब हम, अच्छा ये वो प्रश्न है जो आज पहले सेशन में जुड़े हुए हैं, जो हमने चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट किया था। थोड़ा सा मैं इसे बोल्ड कर दे रहा हूं, ये जरूर कर सकता हूं मैं। चैप्टर नंबर जो मैंने थ्री लिखा हुआ था, उस चैप्टर नंबर थ्री के कंप्लीट होने के बाद ये क्वेश्चंस मैंने आपको मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से करने के लिए दिए थे। बहुत सारे लोगों के आंसर्स इसमें मिलते रहे हैं और मिल रहे हैं, बाकी लोग भी भेजिएगा जो लोग पहली बार यहाँ पर जुड़े। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके क्वेश्चन का आंसर लिख करके हमें भेजिएगा। ये चैप्टर थ्री पर आधारित प्रश्न था, इसका कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए बाकी आप लोग, ठीक है, और मैं इसके उत्तर आपसे अपेक्षित करूंगा। जो प्रश्न का उत्तर आप लिख करके भेजेंगे, या तो आप हमें टेलीग्राम पे पीडीएफ बना के भेज दीजिए, या फिर आप हमें ईमेल आईडी पर, हमारी ईमेल आईडी पर पीडीएफ बनाकर भेज दीजिए। ईमेल आईडी है virad dubey, virad dot dubey at the rate study I Q dot com और टेलीग्राम है virad dubey zero one without any space. ठीक है, चलिए अब हम कर लेते हैं लेक्चर की शुरुआत या प्रारंभ। लेक्चर की शुरुआत में मैं आप लोगों को यहां पर यह बता दूं कि ये जो इकाई दो है इसमें हम लोग काफी आगे पहुंच चुके हैं और इसमें पढ़ते पढ़ते अब हम यहां पर ये जो ये जो ब्रिटिश विजय है, उस समय जो भारत की स्थिति है उसमें जो स्वतंत्र राज्य हैं, स्वतंत्र राज्य जो बने हैं, स्वतंत्र राज्य, उन स्वतंत्र राज्यों के बारे में आपसे डिस्कशन करना शुरू कर चुका हूं। ठीक है, और इस क्रम में कल हमने दो जो राज्य थे जिनमें से हमने हैदराबाद हैदराबाद और बंगाल, इन दोनों राज्यों के उदय के बारे में आपको बताया था, इनकी कहानी बताई थी। आज हम उसी क्रम में अवध के उदय के बारे में समझेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको समझ में आएगा कि अवध का उदय जो है वो किस प्रकार से हुआ है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। पूछते रहिएगा कमेंट सेक्शन में कुछ भी आपको पूछना है तो। देखिए, अगर हम अवध की बात करें तो जो मुगल जो शासन है वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है, मतलब खंडहर सा होता चला जा रहा है, और जिस समय वो डिक्लाइन हो रहा है उसी समय अवध राज्य का उदय हो रहा है। तो अवध की जो सीमाएं हैं, अगर आप इसको भौगोलिक दृष्टिकोण से अगर देखें तो इसकी जो अवध की जो वेस्टर्न जो सीमा है, हम आज अवध की बात कर रहे हैं तो अवध स्टैब्लिश हो रहा है। आप वर्तमान समय में देखेंगे अवध नाम का वर्तमान समय में कोई प्रांत नहीं है, लेकिन तब अवध जो था वो कहां से कहां तक था। जैसे बंगाल के बारे में बताया कि आज का पश्चिम बंगाल और तब का बांग्लादेश मिलाकर के बंगाल बनता था, और फिर उसमें जो है बिहार, उड़ीसा आदि के जो स्टेट्स थे वो बाद में जुड़े। तो उसी तरीके से हम अवध की बात करें तो इसकी जो पश्चिमी सीमा है, इसकी जो पश्चिमी सीमा है वो आपको कन्नौज से शुरू होते हुए दिखाई देती है। यानी कि कन्नौज का जो प्रांत था या जो क्षेत्र था ये अवध रीजन के अंतर्गत आता था तब। और वहां से लेकर के पूर्व में जो कर्मनाशा नदी है, पूर्व में कर्मनाशा नदी तक, कर्मनाशा जो रिवर है, यहां तक आपको इसका प्रोविंस दिखाई देता है। अब ये आपके लिए होमवर्क हो गया, मैप उठाइए, कन्नौज और कर्मनाशा रिवर को खोजिए, उसे ड्रॉ कीजिए और उसके बीच में लिखिए अवध राज्य। ठीक है, मैंने शुरुआत में आपको मैप से कैसे पढ़ा जाता है ये सब चीजें बताई। आगे और जरूरत पड़ेगी मैप की, जहां ज्यादा जरूरत पड़ेगी वहां मैं मैप जरूर लेकर के आऊंगा। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि कर्मनाशा नदी के और पूर्व की तरफ जाएंगे तो उधर जो है वो धीरे धीरे करके अंग्रेज जो है वो आ चुके हैं। कन्नौज से दक्षिण पश्चिम की ओर थोड़ा सा आएंगे तो उधर मराठों का राज्य है। तो मराठों और ब्रिटिशर्स के बीच में बफर स्टेट के रूप में आपको अवध रीजन सुनाई देता है या दिखाई देता है। और उस समय जिस समय अवध मुक्त हो रहा है या फ्री हो रहा है या स्वायत्त इकाई के रूप में सामने आ रहा है, उस समय जो मुगल बादशाह है उसका नाम है मोहम्मद शाह रंगीला, या मोहम्मद शाह के रूप में जान सकते हैं, रंगीला उसको जो है इतिहासकारों के द्वारा टाइटल दिया गया। तो उसी के समय में अवध जो है वो स्वतंत्र राज्य बन रहा है। तो आपको यह ध्यान रखना है कि जिस समय अवध स्वतंत्र हो रहा है उस समय मुगल जो है वो कौन है? मुगल बादशाह हैं मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह। ठीक है, इतना पॉइंट आपको ध्यान रहेगा। मोहम्मद शाह या मोहम्मद शाह जिनको आप रंगीला के तौर पर जानते हैं, ये बादशाह जो है उस समय क्या है, ये बादशाह उस समय बादशाह हिंदुस्तान कह सकते हैं या फिर मुगल बादशाह के रूप में। और इसी के समय में इसका एक वजीर है जिसका नाम है सादत खान, या जिसे बुरहान उल मुल्क कहा जाता है, वो इस राज्य के संस्थापक के तौर पर जाना जाएगा। तो आप यहां पर देख सकते हैं अवध राज्य का जो संस्थापक है वो कौन मिला आपको? अवध राज्य जो है इसका संस्थापक है बुरहान उल मुल्क, ठीक है, बुरहान उल मुल्क या फिर इसी को सआदत खान बोलते हैं। ये सआदत खां है या सादत खां प्रथम के रूप में जाना जाता है, ठीक है। इसी को हम अवध राज्य का संस्थापक बोलते हैं। स्वायत्त, स्वायत्त अवध का ये क्या कहलाता है? संस्थापक कहलाता है, संस्थापक, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गया। बहुत ही छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं और सारे पॉइंट्स को हम एक दूसरे से कनेक्ट कर देंगे, और जब कनेक्ट कर देंगे तो आपके मन में एक स्टोरी, एक फिल्म सी बन जाएगी, और जब स्टोरी आपके मन में बन जाएगी तो आप अवध नहीं भूलेंगे, ऐसा मेरा मानना है। हाँ, इसमें रिवीजन का बड़ा महत्व रहेगा। फिल्में भी आप देखते हैं तो फिल्में भूल जाते हैं, दोबारा फिर देखते हैं तो याद आता है अच्छा इसके बाद ये सीन था, तो आपको देखना पड़ेगा बार बार। इस व्यक्ति ने अपनी जो राजधानी है वो फैजाबाद बनाई थी। तो आपको एक बात ध्यान रखना है, वैसे तो अवध की राजधानी मुख्य तौर से अवध की राजधानी जो है वो लखनऊ के रूप में फेमस है, लेकिन आपको यह भी ध्यान रखना है कि अवध की जो प्रारंभिक राजधानी हुई, प्रारंभिक राजधानी जो थी वो हमेशा से लखनऊ नहीं रही है, वो पहले फैजाबाद थी, ठीक है। तो इसने अपनी जो राजधानी बनवाई है वो क्या बनवाई है? फैजाबाद, जिसे अब आप अयोध्या के नाम से जानते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैजाबाद का नाम बदल के क्या कर दिया है? अयोध्या कर दिया है। वास्तविक रूप में बुरहानुल मुल्क जो है वो एक शिया मुस्लिम है और निशापुर में जो सैयद लोग रहा करते थे या सैयदों, निशापुर के जो सैयद हैं उनको अप, उन, उनके वंशज के रूप में अपने आप को रिप्रेजेंट करता था। और सादत खान की इंपॉर्टेंस जो मुगल सल्तनत है या मुगल जो दरबार है उसमें तब बढ़ती हुई ज्यादा दिखाई देती है जब जो सैयद ब्रदर्स थे, सैयद बंधु जिनके बारे में कल भी चर्चा हुई थी, वो जो सैयद ब्रदर्स थे उनके विरुद्ध जो षड्यंत्र हुए, उस षड्यंत्र में सम्राट का जब साथ दिया इसने, किसने? सादत खान ने। तो सादत ने सैयद बंधुओं के विरोध में जब सम्राट का साथ दिया तब जाकर के सादत खान को मोहम्मद शाह, सम्राट उस समय कौन है? मोहम्मद शाह, मैंने आपको बताया मोहम्मद शाह रंगीला उस समय सम्राट है। तो मोहम्मद शाह ने उस समय जाकर के इसे तकरीबन 1720 से 22 के बीच में आगरा का गवर्नर नियुक्त किया। तो अब इसकी इंपॉर्टेंस जो है वो कहां से आ रही है और अपनी शक्तियों को ये कैसे यहां पर जोड़ पा रहा है, उसमें ये एक बहुत ही टर्निंग पॉइंट है। टर्निंग पॉइंट ये है कि जो सैयद बंधु थे, सैयद बंधु, इनके विरोध में कुछ संघर्ष हुए, है ना, इनके खिलाफ कुछ षड्यंत्र किए गए, षड्यंत्र किए गए और इन, इनके खिलाफ जो षड्यंत्र हुए, जिस समय जिनको आप सैयद बंधु कह सकते हैं, सैयद ब्रदर्स कह सकते हैं, इनके विरोध में जो षड्यंत्र हो रहे हैं उसमें सम्राट का साथ दिया है। सैयद बंधु के विरोध में जो संघर्ष हुए हैं, सैयद बंधु के विरोध में जो षड्यंत्र हुए, षड्यंत्रों में इसने क्या किया? साथ दिया है। किसका? सम्राट का। सम्राट कौन है? इसने मोहम्मद शाह का साथ दिया। अब क्योंकि इसने मोहम्मद शाह का साथ दिया, इसलिए मोहम्मद शाह, मोहम्मद जो शाह है वो भी इसे कुछ देगा। तो इसने क्या दिया? इसी कार्य के कारण यहां पर दूसरा पॉइंट आपको मिलेगा, वो ये है, इसी कारण से इसको 1720 से लेकर के 1722 के बीच में, 1720 से लेकर के 1722 के बीच में इसको गवर्नर बनाया गया। कहां का गवर्नर बनाया गया? इसको गवर्नर बनाया गया आगरा का। और ये जो आगरा प्रोविंस है उस समय ये अवध के अंतर्गत आ रहा है। तो अवध के आगरा रीजन में कह सकते हैं, या फिर आगरा का जो क्षेत्र है उस समय वहां का इसको गवर्नर अपॉइंट किया गया बुरहानुल मुल्क को। तब ये जो नाम है इसको यहां पर आगरा अपॉइंट करते समय यहां पर उपाधि भी दी गई है, और उस समय जो उपाधि दी गई है वो उपाधि ही यहां पर लिखी हुई है, जो यहां पे बुरहान उल मुल्क के रूप में आपको दिख रही है। उपाधि क्या मिली? बुरहान उल मुल्क। ठीक है, ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया। तो इसको ये बुरहान मुल्क की, बुरहान उल मुल्क की उपाधि जो है कब मिल रही है? जिस समय उसको आगरा का गवर्नर बनाया जा रहा है। तो आगरा के गवर्नर बनते समय इसको ये उपाधि दी गई है, मोहम्मद शाह के द्वारा दी गई। बाद में मोहम्मद शाह ने इसको और प्रमोट किया और 1722 में, 1722 में इसे संपूर्ण अवध का सूबेदार बना दिया गया। 1722 में इसे क्या कर दिया गया? संपूर्ण अवध का, अवध का सूबेदार बनाया गया, सूबेदार। ठीक है, ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया यहां से, हाँ या नहीं? बिल्कुल इजी पॉइंट है, बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आया होगा कि शुरुआत जो है वो किस तरीके से हो रही है। सैयद बंधुओं के विरोध के में जो षड्यंत्र हुए उसमें उसने मोहम्मद शाह का साथ दिया, मोहम्मद शाह के काफी करीब आया, मोहम्मद शाह ने इसको रिवॉर्ड दिया, रिवार्ड के तौर पर इसको गवर्नर बनाया गया आगरा का, दो साल तक ये आगरा का गवर्नर रहा। उसके बाद और प्रमोट करके इसे अवध का क्या बना दिया गया? सूबेदार बना दिया गया। अब ये आ गया इसके पास अवध। और मैंने आपको शुरुआत में बताया है कि यही व्यक्ति है जिसने स्वतंत्र अवध की कल्पना की है और स्वतंत्र अवध को स्टैब्लिश किया है, न सिर्फ कल्पना की। जिस समय ये अवध आया है, जिस समय ये व्यक्ति अवध का गवर्नर बना है, उस समय अवध की कंडीशन कैसी है? अवध की कंडीशन ये है, जैसा कि मैंने आप बताया कि मुगल्स जो हैं, जैसे मोहम्मद शाह जो है, मोहम्मद शाह जो है वो बिल्कुल कह सकते हैं बिना काम के बादशाह थे। रंगीला इनकी उपाधि है, विलासतापूर्ण जीवन जीते थे, राग रंग में ही ये लिप्त रहते थे।
तो इतना बड़ा जो मुगल था, उस उस मुगल साम्राज्य के जो बड़े बड़े प्रोविंसेस थे, जैसे अवध की हम बात करते हैं, तो इसमें अराजकता जो है वो फैलनी शुरू हो चुकी थी। और ये अराजकता जिस समय फैली हुई थी उसी समय सादत खान को यानी बुरहानुल मुल्क को अवध का सूबेदार बना करके भेजा गया। और जब इसे अवध का सूबेदार बना करके भेजा गया तो वहां पर जो अव्यवस्था थी, मतलब जिस समय ये अवध गया है उस समय अवध कैसा है, पूरी तरीके से अव्यवस्थित है। अब ये अव्यवस्थित क्यों है? क्योंकि यहां पर मुख्य तौर से जो जमींदार जो थे वो उद्दंड हो चुके थे। इतने उद्दंड हो चुके थे कि यहाँ के जो जमींदार वगैरह होते, अवस्था में आप जमींदारों का नाम लिख सकते हैं। और जमींदार यहाँ पर क्या करते थे, हर एक जमींदार के पास अपनी छोटी मोटी सेना होती थी। इन्होंने अपने क्षेत्र में छोटी छोटी किले जो है बनवा रखे थे, किलाबंदी कर रखी थी। तो एक तरीके से ये अवध में ही छोटी छोटी जगहों के छोटे छोटे राजा होने लगे थे, ये जमींदार, इनकी बात करी जा रही। और जो मालगुजारी लगाई जाती थी केंद्रीय सत्ता की तरफ से, जो जमींदारों को जो देना पड़ता था मुगल सल्तनत को, जिसे हम मालगुजारी कहते थे, उस मालगुजारी की जब आज्ञा आती थी तो मालगुजारी का भी इनकार करते थे। मालगुजारी जो है उसके लिए जब जो आज्ञा आती थी उस आज्ञा को ये मना कर देते थे, अवज्ञा करते थे उसकी, यानी कि जो मालगुजारी उसको देने से इनकार करते थे। अपनी निजी सेनाएं रखना, किले बनाना, सरकारी अवज्ञा करना, इस तरीके की जो गैर अनुशासित जो अवध है वो इसे मिला है। और इन गैर अनुशासित अवध के लोगों पर जो ये जो जमींदार हैं इनको काबू करने का काम, इसे व्यवस्थित, इस अव्यवस्थित अवध को व्यवस्थित करने का काम किसने किया? इसी बुरहानुल मुल्क ने किया। और इनके ऊपर शक्ति का प्रयोग करके, इन्हें पराजित करके, सारे जमींदारों को उनकी अव्यवस्था मतलब जो थी उनको रद्द करके मजबूर किया कि ये राजस्व प्रणाली में फिर से आएं, शासित हों, जो रेवेन्यू लगाया गया है, जो टैक्सेस लगाए गए हैं, जो मालगुजारी लगाई गई है उसे भरें, उसकी रकम दें। और तब जाकर के, ऐसा नहीं है कि जिन जमींदारों को इसने हराया हराया उसकी जमीन को हड़प लिया, जमीन नहीं हड़पा। इन जमींदारों को इसने हराया, हराने के बाद जमीन वापस करी और जमीन वापस करके उनको मजबूर किया कि वो जो पैसा नहीं दिए हैं वो दें। तो इससे एक तो राजस्व इकट्ठा हुआ, दूसरा गवर्नरशिप के तौर पे अवध जो है वो एक सेंट्रलाइज्ड पावर के तौर पर आया और अब अवध से रेवेन्यू मुगल्स के पास जाना था। तीसरा जो थी, जो बात थी, जो ये अव्यवस्थित हो चुका था उसमें व्यवस्था कायम हुई और जो वहां के जो लोकल किसान थे जिनके ऊपर जमींदार अत्याचार करते थे, तो वहां के जो किसान हैं उनको थोड़ी राहत महसूस हुई।
और और ज्यादा राहत महसूस कराने के लिए उसने नई रेवेन्यू सिस्टम जो है, नया रेवेन्यू प्रणाली भी वो लेकर के आया, जिसे कह सकते हैं नया राजस्व बंदोबस्त बंदोबस्त प्रणाली लेकर के आया, जिसे कहा गया रेवेन्यू सेटलमेंट। जिसे क्या कहा गया? रेवेन्यू सेटलमेंट। ठीक है, तो अवध में नया रेवेन्यू सेटलमेंट कौन लेकर के आया? ये यही लेकर के आया, बुरहानुल मुल्क लेकर के आया। सेवनटीन सेवनटीन ट्वेंटी थ्री की बात है, यानी कि अपने अवध का गवर्नर बन के, सूबेदार बनने के एक साल के भीतर उसने सारी चीजें कर दी। और इस रेवेन्यू सेटलमेंट की खास बात यह थी कि इसमें किसान जो हैं उनके ऊपर अत्याचार नहीं था। पैसा कलेक्ट करना था, आप अत्याचार करके पैसा कलेक्ट नहीं करें। साथ ही साथ इसने वहां जो सिस्टम शुरू किया, सामंती प्रथा जो यहां पर शुरू करी, उस सामंती प्रथा में बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट जो है वो मोहम्मद शाह का नहीं था, क्योंकि खुद तो व्यवस्थित कर नहीं पाए थे, तो बिजी थे, और जो किया था वो इसी ने किया था, तो लोग इसी को राजा के तौर पर देखने लगे। और आगे चल करके इसने हिंदू और मुस्लिम एकता जो है उसके बिल्कुल भेदभाव नहीं किया, सैनिकों को अच्छे वेतन दिए, किसानों को बहुत जगह जगह पर समय समय पर सहायता दी, जो जमींदारी व्यवस्था है उसको व्यवस्थित किया। तो ये तमाम सारी जो चीजें हैं उसको सेट करने के पश्चात ये जो है एक अवध राज्य का जो है वो उदय कर देता है। तो स्वाभाविक सी बात है, ये सब कर कौन रहा है? इसमें किसी भी प्रकार से ये जो अवध की जो व्यवस्था है, अवध को अवध को व्यवस्थित करने में अवध को व्यवस्थित करने में इसने केंद्रीय शक्ति का इस्तेमाल नहीं किया, अर्थात मुगलों का साथ नहीं लिया है, मुगल शासक का साथ नहीं लिया, बल्कि अपनी खुद की प्रणाली स्टैब्लिश करी। और खुद की जो प्रणाली स्टैब्लिश कर रहा है वही तो स्वतंत्र है। परंपरागत नियमों का पालन करते हुए अगर आप आ रहे हैं तो इसका मतलब आप पुराने सिस्टम को रख करके चल रहे हैं, आप उसको केवल रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप उसको तोड़ करके नई परंपरा शुरू कर रहे हैं, इसका मतलब आप नए राजा हैं। सिंपल सी बात है। तो यहां से अवध जो है वो नए राजा के, अवध को जो है एक नया कह सकते हैं कि एक उदित होने वाला राज्य के रूप में देखा जा सकता है। अब क्योंकि सादत खान की ये योग्यता थी जिसने अवध को व्यवस्थित किया था, यानी सादत खान योग्य था, तो मैंने आपको बताया कि इसमें मुगल शासक का उसने साथ नहीं लिया है, यानी कि नाम मात्र का इंटरफियर रह गया था कि आपने केवल उसको एक अवध का सूबेदार बना के भेजा, इसके अलावा कोई साथ नहीं लिया है।
तो इसी समय कुछ और चेंजेस भी हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि क्योंकि ये जो समय है 1722-23 की जब हम बात कर रहे हैं तो इसी के समय के आसपास आप देखेंगे विदेशी आक्रमण भी भारत में होने शुरू होते हैं। जैसे नादिर शाह का जो आक्रमण है, आपको मैंने बताया था पहले, थोड़े देर समय पहले विदेशी आक्रमण, तो नादिर शाह के आक्रमण के बारे में बताया था, अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण के बारे में बताया था। तो नादिर शाह का जो आक्रमण है उसके समय की भी एक घटना है जो इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करती है, और वो ये है कि जब नादिर शाह ने भारत, नादिर शाह ईरान से आया था, मालूम है ना आपको नादिर शाह कहां से आया था? ईरान से आया था। तो नादिर शाह जो ईरान से आया हुआ था आक्रमण के तौर पर, जो धन लोलुप था, उसके समय में जब आक्रमण होता है तो मुगल बादशाह इसको दिल्ली आने के लिए बोलते हैं, बुलाया जाता है इसको दिल्ली, और दिल्ली जो है ये अपनी सेना को व्यवस्थित तौर पर लेकर के जाता है। तो आप यहां पर ध्यान रखेंगे, नादिर शाह के आक्रमण के समय के आक्रमण के समय ये क्या करता है, सेना लेकर सेना लेकर कहां जाता है, दिल्ली जाता है। क्यों जाता है? क्योंकि दिल्ली ने इसको बुलाया। लेकिन हुआ यह कि नादिर शाह के आक्रमण के समय इसको गिरफ्तार करा लिया गया, ये बंदी बना लिया गया, और मुगलों से इसको कोई खास सहायता नहीं मिली। तो आगे जब दोबारा या आगे इसी क्रम को जब आगे बढ़ाया जाता है तो आपको मालूम होगा कि दिल्ली पर नादिर शाह ने जब बाद में जब आक्रमण किया तो आगे चल करके यही नाद यही जो सादत है, यही जो सादत है, यही सादत बाद में प्रेरित करेगा किसको, नादिर शाह को, कि आप दिल्ली जाइए और वहां से आपको तकरीबन 20 करोड़ रुपए की संपत्ति मिलेगी। इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया था। 1739 में करनाल का एक युद्ध हुआ था, थोड़ा याद आ रहा है? करनाल के युद्ध के बारे में मैंने बताया था जब विदेशी आक्रमणकारियों के बारे में जब चर्चा की थी। तो 1739 में जो करनाल का युद्ध हुआ था, जिसमें मोहम्मद शाह और नादिर शाह आपस में लड़े थे, मोहम्मद शाह जो मुगल बादशाह था, मोहम्मद शाह जब हार गया तो उसने नादिर शाह को 50 लाख रुपए जो है वो युद्ध के हर्जाने के तौर पर और बाकी भेंट के तौर पर दिए थे, और वो 50 लाख लेकर के नादिर शाह वापस जा रहा था। लेकिन उस समय इसने, सादत ने इसको प्रेरित किया कि तुम यहीं से वापस ना जाओ, करनाल से ही वापस ना जाओ, तुमको जाना चाहिए, तुमको जाना चाहिए कहां पर, तुमको जाना चाहिए आगे दिल्ली तक, और दिल्ली जाकर के तुम्हें वहां पर तकरीबन 20 करोड़ रुपए मिलेंगे। जब वो दिल्ली गया तो वहां पर भयंकर लूटपाट करी थी, आपको मालूम है, बहुत बहुत पैसा लूटा था, बहुत ज्यादा। तो इस तरीके से आपको ये शुरुआती तौर पर सादत खान देखने को मिलता है। और शुरुआती तौर पर जो आपको सादत खान देखने को मिलता है, ये 1739 में इसकी डेथ हो गई। 1739 में सादत जो खां है इसकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। ठीक है, और जब इसकी मृत्यु हो गई तो इसके बाद सफदरजंग अगला राजा बना। सफदर जंग ये अगला बादशाह बना। और सफदरजंग ने आगे सत्रह सौ चौवन तक अवध की जो नवाबी है वो संभाली है। तो 1739 से लेकर के 1739 से लेकर के 1754 तक सफदरजंग जो है वो अवध का राज्य संभालता है। अब ये सफदरजंग है कौन? देखिए, जो सादत था उसका कोई बेटा नहीं था, और क्योंकि उसका कोई बेटा नहीं था इसलिए सादत का जो उत्तराधिकारी हुआ वो सादत का, ये सादत खां जो है इसी का भतीजा था, एक भतीजा। और इस भतीजे का नाम क्या है? इस भतीजे का नाम है सफदरजंग। ये भतीजा भी है, साथ ही साथ इसका दामाद भी है। तो ये सब चीजें तो आपको मालूम ही है कि चलती हैं, पहले भी थी ये। तो भतीजा और जो दामाद सफदरजंग है यही आगे चल करके अगला शासक बनता है। इसका पूरा नाम है अब्दुल मंसूर खान सफदरजंग। ठीक है, पूरा नाम क्या है? अब्दुल अब्दुल मंसूर खान मंसूर खान सफदरजंग। ठीक है, तो अब्दुल मंसूर खान सफदरजंग के नाम से ये व्यक्ति सफदरजंग के नाम से जो है वो गद्दी पर बैठता है, यानी अवध की नवाबी को ये एक्सेप्ट करता है। और उस समय जो मोहम्मद शाह हैं, जो कि मोहम्मद शाह जो आपको मालूम है कि अवध का जो नवाब है, माफ कीजिएगा जो मुगल शासक है, उसने इसी इसको जो सफदरजंग है इसको फरमान जारी करके फरमान जारी करके यहां का अवध का नवाब बनाया था। अवध का क्या बनाया इसको? अवध का नवाब बनाया था। यानी कि अवध की जो नवाबी है उसकी स्वीकृति जो है वो मोहम्मद शाह से इसको मिली थी, मुगल सल्तनत से मिली थी या मुगल सत्ता से मिली थी। कुछ ही समय में, या यूं कह सकते हैं कि जब सत्रह सौ उनतालीस में जब ये आ, जब ये शासक बना अवध का, तो उसके कुछ ही समय पश्चात तकरीबन सत्रह सौ बयालीस के आसपास इसी ने 1770 1742 के आसपास पटना पर अधिकार कर लिया। पटना पर अपना जो है वो अधिकार कर लिया। और इस प्रकार से ये शो होना शुरू हुआ या दिखना शुरू हुआ कि इसके पास भी पर्याप्त शक्ति है अपने, कह सकते हैं कि ये जो भतीजा है तो चाचा जो इसके थे पहले शासक थे उसकी तरह।
1745 में इसने रुहेले जो थे, रुहेलखंड जो इलाका आपको देखने को मिलता है, फर्रुखाबाद का आपने नाम सुना होगा, वहां के आसपास, तो 1745 के आसपास, 1745 के आसपास इसने जो है सैन्य अभियान किया, इसी उत्सुकता में कि शायद हम जीत लेंगे उसको भी। तो 1745 में इसने रुहेलों के ऊपर, रुहेलों पर आक्रमण किया या सैन्य अभियान किया, लेकिन यह सैन्य अभियान जो है वो सफल नहीं हुआ। ठीक है, इसमें क्या हो गया, वो असफल हो गया, इसमें फेल हो गया, यानी कि रुहेलों को वो अपने कब्जे में नहीं कर पाया। इसके पीछे अल्टीमेटली उद्देश्य यह था कि अवध की सीमा के अंदर रुहेलखंड को भी लेकर के आया जाए, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाया, शुरुआती तौर पर वो असफल रहा। लेकिन 1748 में जब अहमद शाह अब्दाली, जो कि ना, नासिर का, मैंने आपको पीछे जो यहां पर दिखाया था, ये यहां पर देखिए नादिर शाह का जब आक्रमण हो रहा है, तो नादिर शाह के बाद में अफगान जो शासक बना था, वो उसका उत्तराधिकारी जो आया था उसका नाम था अहमद शाह अब्दाली। और अहमद शाह अब्दाली ने जब पहला आक्रमण यहां पर किया तो उसके विरुद्ध युद्ध में इसने भागीदारी निभाई। और क्योंकि अहमद शाह अब्दाली के विरुद्ध ये नवाब के साथ रहा, उस समय नवाब बदल गया है, जिस समय ये बैठा उस समय मोहम्मद शाह है, और जिस समय अहमद शाह ने भारत पर आक्रमण किया है, अहमद शाह अब्दाली ने जिस समय आक्रमण किया है, अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली ने जिस समय आक्रमण किया है उस समय अवध का नवाब, उस समय जो मुगल शासक है वो कौन है, उस समय मुगल शासक अहमद शाह ही है, अहमद शाह। तो आपको ध्यान रखना है ये अहमद शाह मुगल शासक है और ये अहमद शाह अब्दाली जो है ये अफगानी है, अफगानी आक्रमणकारी है। ठीक है, ये अलग अलग लोग हैं आक्रमणकारी। तो जब अहमद शाह अब्दाली ने भारत पे आक्रमण किया तो उस समय मुगल शासक अहमद शाह अब्दाली है, और इसकी सहायता करने के लिए कौन गया, इसकी सहायता करने के लिए ये सफदरजंग गया है। कौन गया है? सफदरजंग। इसका मतलब सफदरजंग ने जब अहमद शाह की सहायता करी तो इसका मतलब सफदरजंग जो है अहमद शाह अब्दाली के विरोध में। और इसी कारण जब अहमद शाह ने देखा कि अवध से हमको सहायता मिली है, तो अहमद शाह ने इसी कारण, इसी कारण, ठीक है, इसी कारण से अहमद शाह ने सफदरजंग को वजीर का पद दिया, वजीर का पद। ठीक है, यानी अवध का नवाब जो है वो मुगल सल्तनत का वजीर होगा। ठीक है, तो अब ये चीज आपको यहां से क्लियर हो गई होगी।
उसके बाद इसने फर्रुखाबाद के जो बंगश नवाब हुआ करते थे और जो जाट हुआ करते थे, इनके विरोध में तमाम सारे सैन्य इसने अभियान किए धीरे धीरे करके अपने राज्य क्षेत्र के प्रसार के लिए। लेकिन इस दौरान उसने एक बहुत ही समझदारी का काम किया है। वो समझदारी का कार्य ये है कि इन सब में उसने महत्वपूर्ण तरीके से अगर देखा जाए तो जो आपके आ, मराठा हैं, जो मराठा शक्तियां हैं, हालांकि जाटों के तो थोड़ा सा खिलाफ रहा, लेकिन मराठा हैं, सिंधिया हैं, ठीक है, मल्हार राव का नाम आपने सुना होगा, मल्हार राव, इन इनके साथ में इसने मैत्रीपूर्ण संधि करी थी। मैत्रीपूर्ण संधि करी, क्यों करी? वही चौथ और सरदेशमुखी जो है ना वो लागू हो जाएगा। हालांकि उसका कुछ हिस्सा इसको देना पड़ा, वो एक अलग बात है। इनके साथ में मैत्रीपूर्ण संधि करी है कि इनके आक्रमण अवध पे ना हो, क्योंकि अवध अभी ग्रोइंग स्टेट था, ये उठता हुआ राज्य था, और अभी इन्होंने जाटों से और बंगश जो नवाब हैं उनसे पंगा ले रखा है, अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ सहायता करी है जो है अहमद शाह की, तो ऐसे में अवध को टारगेट किया जा सकता था, और अवध को टारगेट करने में ये बड़ी शक्तियां थीं जो इसकी रीढ़ की हड्डी को तोड़ सकती थी। इसलिए उसने पहले उनके साथ मैत्रीपूर्ण संधि कर ली कि ये ऐसा तत्कालिक रूप से नहीं, तो एक तरीके से कूटनीतिक चाल है ये। तो कूटनीति में भी आप देख सकते हैं ये अव्वल रहा। तो इस कूटनीति में जो उसने मैत्रीपूर्ण संधि करी है, इसमें इसको कुछ फायदे भी हुए हैं, कुछ नुकसान भी हुए हैं। अब जैसे फायदे और नुकसान की बात करें तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान आ रहा है जो आपको बताना बहुत जरूरी है। जो मराठे हैं, मराठा जो थे, क्योंकि इनके साथ साथ दे रहे थे, जो इनके दुश्मन थे उनके साथ जो सैन्य कैंपेनिंग थी उसमें साथ देने के लिए राजी हुए थे, तो इसके एवरेज में इसे मराठों को पच्चीस हजार रुपए प्रतिदिन जो है वो देना पड़ता था। पच्चीस हजार रुपए प्रतिदिन जिस समय ये सैन्य अभियान कर रहा है। और इतना ही लगभग ऐसा ही जाटों को भी वो देता था, तकरीबन पंद्रह हजार रुपए प्रतिदिन, पंद्रह हजार रुपए हर रोज जो है, हर रोज, ठीक है, ये देता था जाटों को। तो एक तरीके से देखा जाए कि ये मित्रता में थोड़ा सा लॉस भी है, लेकिन आगे चल करके इसको इसने मैनेज किया। मैनेज कैसे किया कि पेशवाओं के साथ इसने करार किया।
और पेशवा करार करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि अपने राज्य विस्तार की बात करेंगे, टैक्सेस लेकर के आएंगे। तो यहां पेशवाओं का इन्वॉल्वमेंट थोड़ा बहुत बेहतरीन तरीके से आपको थोड़ा समझना है कि इन इसका पेशवाओं के साथ किस तरीके से संबंध रहा। कि पेशवाओं ने मुगल साम्राज्य को, मुगल साम्राज्य की बात कर रहा हूं, अवध की बात नहीं कर रहा हूं, शब्दों को ध्यान से सुनिएगा। पेशवाओं ने मुगल साम्राज्य को, जो कि अहमद शाह उस समय वहां पर राजा था, उस अहमद शाह को या मुगलों को अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ मदद देने और जो भारत में जो स्थानीय जो आक्रमणकारी थे, जो पठान वगैरह थे, राजपूत राज्य थे जो थे, जो अंदरूनी जो विद्रोही थे, उनसे बचने के लिए संधि करी। यानी कि संधि में क्या क्या चीजें आई, इसने संधि करी किससे, संधि करी है किससे, पेशवाओं से। संधि करी है किससे, पेशवाओं से। और पेशवाओं से संधि में क्या क्या चीजें हैं, अहमद शाह अब्दाली, और ये अहमद शाह अब्दाली कौन है, जो आक्रमणकारी है, जो आक्रमणकारी है, ठीक है। इसके विरुद्ध विरुद्ध आप मुगलों का साथ देंगे, मुगलों का साथ देंगे। एक ये बात कही है पेशवाओं से। साथ ही साथ जो जो भारत में या जो दूसरे जो भारतीय जो पठान हैं, जो अवध के ऊपर नजर गड़ाए बैठे हैं, भारतीय पठान, ठीक है, या फिर जो आ, जो राजपूत राज्य हैं, राजपूत राज्य, यानी जो भी आपके, आप समझ सकते हैं, जो भी अंदरूनी जो आ, जो छोटे छोटे विद्रोही हैं, अंदरूनी जो छोटे छोटे विद्रोही हैं, उन विद्रोहियों के खिलाफ के विरुद्ध आपको क्या करना है, साथ देना होगा हमारा। ये संधि में शर्तें रखी इस तरीके की, इनसे बचने के लिए जो है आपको वचन देना, इनसे बचाने के लिए वचन देना पड़ेगा कि आप हमें बचाएंगे। इसके बदले हम क्या करेंगे, यानी इसके बदले जो आ, इसके बदले जो ये आ, मंसूर खान है या सफदरजंग है वो क्या देगा, यानी सफदरजंग से इन मुगलों को, मराठों को क्या मिलेगा, पेशवाओं को क्या मिलेगा। इसके बदले में पचास लाख रुपए क्या मिलेगा, इसके बदले में इन्हें क्या मिलेगा, इन्हें मिलेगा पचास लाख रुपए, पचास लाख रुपए। जरा ध्यान से समझना इस पॉइंट को। पचास लाख रुपए ये किसको देगा, मुगलों, ए, ए, पेशवाओं को देगा। साथ ही साथ पंजाब और सिंध का राज्य, साथ साथ पंजाब और जो सिंध का प्रोविंस है वो भी देगा। ये दोनों राज्य जो हैं, और जो उत्तर भारत के कुछ और जिले हैं, उत्तर भारत के कुछ जिलों से, जिलों से चौथ वसूली करने का अधिकार, चौथ वसूली का अधिकार देगा। अब देखिए आपको समझ में आ गया ना, शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि चौथ जो है वो किस तरीके से ले रहा है, प्रोटेक्शन मनी है एक तरीके से ये चौथ, चौथ वसूली, सरदेशमुखी वसूली, सरदेशमुखी, ये चौथ और सरदेशमुखी की वसूली का अधिकार भी सफदरजंग ने पेशवाओं को दिया। इतना ही नहीं, दो जगहों की सूबेदारी भी पेशवाओं को देना तय हुआ। और वो दो जगहें कौन सी थी? दो जगहों की सूबेदारी। अब देखिए ये सूबेदारी नहीं मिल रही यहां पर, अंतर समझिएगा। ये पंजाब, सिंध और उत्तर भारत के कुछ जिले जो हैं यहां से चौथ और सरदेशमुखी का टैक्स कलेक्ट करने का अधिकार है। लेकिन जो दो जगहें हैं जिसमें एक नाम अजमेर है और एक नाम जो आगरा है, आगरा और अजमेर, इन दोनों जगहों की सूबेदारी, सूबेदारी मिलेगी। किसे मिलेगी? पेशवाओं को मिलेगी। और इसके बदले पेशवा क्या करेंगे? अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ मुगलों का साथ देंगे और हमारे जो लोकल विरोधी जो हैं, इन विरोधियों के खिलाफ जब कभी हमें लड़ना होगा तो आप हमें सैन्य सहायता देंगे। तो संधि अच्छी थी पेशवाओं के लिए, और इस संधि के तौर पर सफदरजंग से मुलाकात हुई और पेशवा जो है वो दिल्ली की ओर बढ़े। और पेशवा जब दिल्ली पढ़े पहुंचे तो दिल्ली में कुछ इसके विरोधी थे और अवध के जो मुगल सम्राट हैं उनके विरोधी भी थे। तो जब पेशवा लोग दिल्ली पहुंचते हैं तो दिल्ली पहुंचकर सफदरजंग के जो दुश्मन हैं वो पेशवाओं को अपनी तरफ मिला लेते हैं। वो पेशवाओं को अपनी तरफ कैसे मिला लेते हैं कि भाई तुमको वो क्या दे रहा है, तुमको वो थोड़ा सा पैसा दे रहा है, टैक्सेस दे रहा है, ये सब चीजें तो तुमको मिल रही, लेते रहना। वो व्यक्ति आपको अजमेर और आगरा की सूबेदारी दे रहा है, जबकि दिल्ली पहुंच करके जो इसके विरोधी थे, सफदर के जो विरोधी थे, सफदर के जो विरोधी थे, विरोधी, उन्होंने जो शर्तें रखी उन शर्तों में अवध, नाम ध्यान रखना, अवध, पूरा का पूरा अवध रीजन जिसका सफदरजंग नवाब बना बैठा है, और इसके साथ साथ इसी का पड़ोसी मुल्क प्रांत है इलाहाबाद, इलाहाबाद जिसे अब आप प्रयागराज कहते हैं, पर यहां इलाहाबाद ही लिख लीजिएगा। तो अवध और इलाहाबाद की सूबेदारी। अब आप बताइए कि आप अजमेर और आगरा की सूबेदारी बड़ी है कि संपूर्ण अवध और इलाहाबाद की सूबेदारी बड़ी है? तो स्वाभाविक सी बात है कि जो आ, ये थे पेशवा जो थे वो इस तरफ ज्यादा झुके। तो यहां पे जो करार हुआ था ये करार क्या हो गया, ये टूट गया, ये खत्म हो गया।
तो इस तरीके से थोड़ा अवध जो है वो असुरक्षित भी हुआ। और बाद में आपको मालूम है कि इसी सब तरीके की इंटरफियर की वजह से अहमद शाह अब्दाली ने जब दोबारा भारत पे आक्रमण किया, वो अपना रिप्रेजेंटेटिव बैठा करके गया था, उस रिप्रेजेंटेटिव को जब हटाया गया तो 1761 में इन्हीं सब कारणों की वजह से आगे चल करके 1761 में पानीपत का युद्ध होगा, जिसमें मराठे जो है वो पराजित हो जाएंगे बुरी तरीके से, अहमद शाह अब्दाली उन्हें हरा देगा। बहरहाल तो ये वो पॉइंट्स थे जो मैंने आपको बताए जो किसके कैरेक्टर को सूट कर रहे थे, सफदरजंग के कैरेक्टर को सूट कर रहे थे। वो अपनी कूटनीति से किस तरीके से आप देख सकते हैं अवध को प्रोटेक्ट कर रहा है, किस तरीके से विदेशी आक्रमणकारियों को प्रोटेक्ट कर रहा है और वफादार बना हुआ है मुगलों का। और क्योंकि मुगल शक्तिशाली है नहीं तो इसकी स्वायत्त शक्ति पर इसमें कोई इंटरफेयर में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बहरहाल ये तो दूसरी बातें हुई, लेकिन अगर हम इसके दूसरे चरित्र की बात करें, जैसे सफदरजंग की अगर हम यहाँ पर दूसरी चारित्रिक विशेषताओं की बात करें तो इसकी न्याय व्यवस्था बहुत उचित थी, निष्पक्ष न्याय करता था, बिना जाति भेदभाव देखे, बिना ये देखे कि आप हिंदू हैं कि मुसलमान हैं। साथ ही साथ इसने अपने राज्य में बड़े बड़े लोगों को उच्च पदों पर रखा हुआ था। और ऐसा नहीं है कि उच्च पदों पर सिर्फ मुस्लिम्स ही थे, हिंदुओं को भी बड़े उच्च पदों पर रखा हुआ था। निष्पक्ष और योग्यता अनुसार उच्च पद दिए जाते थे इसके शासनकाल में। और एक हिंदू राजा था जिसका नाम, जिसको इसने नवाब राय की उपाधि दी थी, उस नवाब राय को अवध में सबसे बड़ा जो सरकारी पद था उस पद पर आसीन किया था। तो ये इस बात को इंगित करता है कि एक तो ये धर्म के आधार पर बायस्ड नहीं है, दूसरा योग्यता अनुसार हिंदू मुस्लिम का जो चीजें हैं वो लेकर के नहीं चल रहा है, और योग्यता अनुसार जो है निष्पक्षता से बड़े पद भी जो है वो लोगों को देता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप लोगों ने अवध में, अवध की जब आप बात करते हैं तो वहां पर एक विशेष परंपरा के बारे में आप जरूर सुनते हैं जिसको बोलते हैं लखनवी तहजीब। लखनवी तहजीब है ना, सुना है कि नहीं इसके बारे में? और कहते हैं कि सबसे बेहतरीन अगर कोई तहजीब है तो भारत में लखनवी तहजीब है। लखनवी लोग जो है बड़े आदर के साथ, मतलब बहुत ही पोलाइट मैनर्ड वे में आपसे बात करते हैं जब आपकी, जब आपका स्वागत करते हैं। है? लखनऊ रेलवे स्टेशन पे उतरिए तो वहां लखनऊ पे जंक्शन में क्या लिखा हुआ है? मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं, है ना। तो ये है, लखनऊ आपका स्वागत करता है। तो जो अवध की जो लखनवी तहजीब की जो परंपरा है वो इसी इसी सफदरजंग के समय में शुरू हुई, इसी सफदरजंग के समय में।
और एक समय में सफदरजंग के समय में अवध ने ही दिल्ली को टक्कर देना शुरू कर दिया था, क्योंकि दिल्ली जो है आपको मालूम है कि केंद्रीय शक्ति था, तो भाई जितने भी साहित्यिक संरक्षण हैं, कला के संरक्षण हैं, सारे चीज़ों का विकास, डेवलपमेंट और संरक्षण सब वहीं होता था। लेकिन धीरे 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 करके अवध में भी यहाँ की जो क्षेत्रीय कला एवं संस्कृति है उसका विकास होना शुरू हुआ और इन सबको संरक्षण देने का काम इन नवाबों ने करना शुरू किया। और एक समय में इस, इस संस्कृति ने दिल्ली को टक्कर देना शुरू कर दिया। इसलिए नवाबी जो है अवध की या लखनवी जो है, जो तहजीब है, ये बहुत ज़्यादा जो जानी जाती है वो सफदरजंग के समय से ही शुरू होती है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है यहां से। आगे सत्रह सौ चौवन में सफदरजंग की मृत्यु हो जाती है और सफदरजंग की मृत्यु के बाद उसका बेटा जो है शुजाउद्दौला वो गद्दी पर बैठता है। तो सत्रह सौ चौवन से लेकर के सत्रह सौ चौवन में सत्रह सौ चौवन में शुजाउद्दौला शुजाउद्दौला ये जो है अवध का क्या बना, नवाब बना। और शुजाउद्दौला कौन है? सफदरजंग का सफदरजंग का बेटा है। ये चीज ध्यान रखनी, ये सफदरजंग का बेटा है। अब ये गद्दी पर बैठा है। अब यहां पर सफदरजंग के शुजाउद्दीन के बारे में आगे बताऊं मैं आपको, लेकिन यहां तक जो आपने सफदरजंग की तक की जो कहानी पढ़ी, ये सफदरजंग तक की जो कहानी है उसमें आप ये समझ जाइए कि अवध स्वायत्त सत्ता के रूप में अब रिप्रेजेंट हो चुका है, ये फ्री स्टेट के रूप में बन चुका है। अब इसको आगे मजबूती देने का काम या डिक्लाइन की तरफ ले जाने का काम आगे के नवाब करेंगे, या तो मजबूती देंगे या चारों खाने चित्त कराएंगे। लेकिन इन सब में एक कॉमन चीज आपको देखने को मिलेगी। कल मैंने आपको हैदराबाद के बारे में बताया था, निजामुल मुल्क। कल मैंने आपको बंगाल के बारे में बताया था, मुर्शिद कुली खान, अली वर्दी खान। और यहां पर अभी आपने देखा कि अवध में बुरहानुल मुल्क और सफदरजंग। इन सब में एक कॉमन चीज है, और एक कॉमन चीज क्या है, इनकी वैयक्तिक जो नैतिकता है, चरित्र जो है, ये बहुत ऊपर है। ये एक तरीके से देखा जाए तो ये सब लोग क्या हैं, सामंत हैं, मुगलों के सामंत हैं ये। लेकिन इन मुगलों के सामंतों ने जो ये जो मुक्त स्वतंत्र राज्य जो एस्टैब्लिश किए हैं, इनमें एक पर्सनली एक कह सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छी चीजें देखने को मिलती है कि इनका जीवन जो है, इन सब का जीवन बहुत सादा रहा और इन सब ने जिन जिन राज्यों का एस्टैब्लिशमेंट किया उन राज्यों के उदय के लिए ही अगर किसी प्रकार की कोई लूटपाट करी है, कोई संधि करी है, कोई विश्वासघात किया है, कोई षड्यंत्र किए हैं, धोखाधड़ी करी है, तो ये सब अपने राज्य को प्रोग्रेस की तरफ ले जाने के लिए और उस राज्य को प्रोग्रेस की तरफ ले जाने के लिए जो धराशाही थे, जिनमें अनैतिकता पूरी तरीके से व्याप्त थी, जो मुगलों की केंद्रीय सत्ता के योग्य नहीं थे, उसका ध्यान रखते हुए इन्हें एक अच्छा प्रशासन देने के लिए इन लोगों ने ये सारे काम किए। सफदरजंग की बात करें तो सफदरजंग तो पूरी जिंदगी भर आ, मतलब उसकी एक ही विवाह रहा, वो अपनी एक ही पत्नी के प्रति वफादार रहा। वो आप कहेंगे सर ये तो थोड़ा हास्यास्पद है। बिल्कुल, अपनी एक ही पत्नी के प्रति वफादार होने का मतलब ये है कि अब ये आम बात थी कि तमाम सारे नवाबों की पत्नियां हुआ करती थी, मुगलों में तो ये बहुत सारी चीजें थी इस तरीके की, लेकिन बिल्कुल सादा जीवन। तो इन सब के कैरेक्टर्स को देखने से हमको ये बात तो स्पष्ट हो जाती है कि जो हम लोगों को एक भ्रम रहता है या फिर बहुत ऐसी बातें आपको सुनने को मिलती हैं कि मुगल्स के डिक्लाइन में एक बात यह भी है कि जो सामंत थे वो फिजूल खर्ची हो गए थे, उन्होंने विलासतापूर्ण जीवन व्यतीत करना शुरू कर दिया था। लेकिन यहां पर देखने को मिलता है कि ऐसा नहीं है। एटलीस्ट ये तीन चार सामंत जिनके नाम मैंने भी थोड़ी देर पहले गिनाए, जिसमें आप चिनकलिच खान का नाम, निज़ाम मुल्क का नाम ले सकते हैं, मुर्शिद कुली खान का नाम ले सकते हैं, अली वर्दी खान का नाम ले सकते हैं, बुरहानुल मुल्क का नाम ले सकते हैं, सफदरजंग का नाम ले सकते हैं, इन सब ने बड़े संघर्ष किए हैं इस राज्य को स्टैब्लिश करने में। बहरहाल अब हम शुजाउद्दौला की तरफ बढ़ते हैं। 1759 में शुजाउद्दौला ने शाह आलम द्वितीय का साथ दिया। शाह आलम द्वितीय, शाह आलम सेकेंड, ये जो है निर्वासित था और इसे निर्वासित करने का काम इसके वजीर ने किया था। यानी ये अपने वजीर जो इसका था इमादुल मुल्क नाम था इसका, वजीर का नाम था इमाद, इमादुल मुल्क, और इसी इमादुल मुल्क के खिलाफ शाह आलम द्वितीय का साथ जिसने दिया है वो है शुजाउद्दौला। यानी शुजाउद्दौला जो सफदरजंग का बेटा है, उसने अगले जो मुगल बादशाह हैं उनका एक तरीके से साथ दिया है, अपने राज्य में शरण दी है। 1759 में इनके पास भाग करके आए शाह आलम और अपने राज्य में शरण दी, सेना दी, और फिर इसके खिलाफ कार्रवाई करके शाह आलम को नवाबी दी, शाह आलम को मुगल जो बादशाह थे वो दी गई। स्वाभाविक सी बात है कि शाह आलम ने इसका उपहार इसे दिया होगा, इसका इनाम इसे दिया होगा, और इनाम के तौर पर इसे वजीर नियुक्त किया गया। वजीर नियुक्त किया किसे? इसी शुजाउद्दौला को, शुजाउद्दौला को वजीर नियुक्त किया। और वजीर नियुक्त करके काफी कह सकते हैं कि एक तरीके से बहुत बड़ा एहसान हो गया ये। तो शुजाउद्दौला का काफी इसने साथ दिया शाह आलम द्वितीय ने। लेकिन मैंने आपको बताया कि जो मुगलों के समय में इंटरफेयर हुए, ये सब लोग जो थे कहीं ना कहीं जो केंद्रीय शक्ति थी दिल्ली की, उसमें जो पेशवा हैं उनका इंटरफेयर्स थोड़ा सा बढ़ गया, और इन सब के चलते जो है एक गलती ये हुई कि जो उत्तराधिकारी बैठाए गए थे।
अहमद शाह अब्दाली के उत्तराधिकारी जो वहां पर बैठाए गए थे मुगल दरबार में, उनको हटा दिया गया। और इन सब चीजों से क्रोधित होकर के जो ये शाह आलम द्वितीय है, इसी के समय में अहमद शाह अब्दाली वापस आया और 1761 में पानीपत का युद्ध हुआ। तो मराठों के साथ तो संबंध ठीक नहीं रहे ना। अब पानीपत का जो युद्ध हुआ, पानीपत का जो तृतीय युद्ध हुआ 1761 में, अब जरा देखिए 1761 में पानीपत के तृतीय युद्ध में जो अहमद शाह अब्दाली आ रहा है, अहमद शाह अब्दाली जो आ रहा है, इस अहमद शाह अब्दाली की सहायता करी है, सहायता करी है किसके विरुद्ध? मराठों के विरुद्ध, मराठों के विरुद्ध। क्योंकि जरा पिछली संधि को यहां पर देखिए, इसके पिता ने क्या संधि करी हुई थी? इसके पिता ने यहां संधि करी थी कि अहमद शाह के विरुद्ध मुगलों का साथ देंगे, और ये संधि करी गई थी, ये संधि करी थी सफदरजंग ने, इसका मतलब सफदरजंग का भी ये साथ देंगे, लेकिन पलट गई थी बारी यहां पर आपने देखा। तो अब ये उन्हीं मुगलों का विरोध करते हुए अहमद शाह अब्दाली का साथ दे बैठा है, और इसी कारण से मराठों की बुरी तरीके से पराजय भी हुई। उसके बाद एक यहीं पे घटना और आपको ध्यान रखनी है कि इसी समय के आसपास अगर हम बंगाल को याद करें तो बंगाल में नवाब जो है वो मीर कासिम है। मीर कासिम, आपको मालूम है कि मीर कासिम जो है वो बंगाल का नवाब बनाया गया था। मीर कासिम पदच्युत कर दिया गया, और वो मीर कासिम जब पदच्युत हुआ तो भाग करके अवध की ओर और दिल्ली की ओर आया। तो उस समय अवध का यही नवाब तो है शाह आलम द्वितीय, और इसी शाह आलम द्वितीय ने इसका साथ देने के लिए जो बक्सर का युद्ध हुआ, बक्सर का युद्ध 1764 में जो हुआ है ना, याद आ रहा है, उसमें अंग्रेजों के खिलाफ साथ दिया है मीर कासिम का, है ना। मीर कासिम का क्या दिया इसने? मीर कासिम का साथ दिया, किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों के खिलाफ मीर कासिम का साथ दिया है बक्सर के युद्ध में। ठीक है, तो बक्सर के युद्ध में आपको मालूम है कि संयुक्त सेना रही। बक्सर का युद्ध जो है इसमें संयुक्त सेना रही। अवध में शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला जिसने मीर कासिम का साथ दिया है, शाह आलम का साथ दिया है, मुगल जो था, मुगल शाह आलम, और खुद मीर कासिम, मीर कासिम जो कि निष्कासित था बंगाल से, और इन तीनों की जो संयुक्त सेना है इन्होंने किससे युद्ध किया? अंग्रेजों से। और दुर्भाग्यवश अंग्रेज जो है वो क्या हो गए? जीत गए। तो हम मुगलों की बात कर नहीं रहे हैं, हम बात कर रहे हैं शाह आलम द्वितीय की। तो इसका मतलब शाह आलम द्वितीय भी हारा। तो जब शाह आलम द्वितीय भी हारा, यानी कि अंग्रेज जब जीते, तो अंग्रेजों की शर्तें क्या हैं? अंग्रेजों की शर्तें इसमें किस तरीके से हैं उसको जरा देख, देखें, ध्यान दें। इसके खिलाफ अंग्रेजों की शर्तें क्या हैं? रॉबर्ट क्लाइव जो 1765 में शुजाउद्दौला से संधि करता है, वो 1765 में कड़ा और इलाहाबाद, ध्यान रखेंगे, 1765 में इलाहाबाद, ये शुजाउद्दीन से संधि हो रही है ना, शुजाउद्दौला से, शुजाउद्दौला से ये संधि हो रही है। और क्या कहा जा रहा है कि इलाहाबाद और कड़ा के जो जिले हैं, कड़ा मानिकपुर का नाम सुना होगा आपने, कड़ा के जिले ये आप दे देंगे, ये शुजाउद्दौला दे देगा, किसको दे देगा? मुगल बादशाह को दे देगा। मुगल बादशाह कौन है? शाह आलम। शाह आलम जो है इसको दे दें। ये बात इस शर्त में रखी गई है। और अगले वर्ष 1773 में वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि बंगाल का गवर्नर था, गवर्नर जनरल था, 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया था ना, तो 1773 में जो शुजाउद्दौला है उसने वॉरेन हेस्टिंग्स से एक संधि करी। अब वॉरेन हेस्टिंग्स से 1773 में जो संधि हुई, 1773 में इसी शुजाउद्दौला ने, शुजाउद्दौला ने वॉरेन हेस्टिंग्स से संधि करी। वॉरेन हेस्टिंग्स से क्या संधि करी कि यह संधि इलाहाबाद की संधि कहलाती है, माफ कीजिएगा बनारस की संधि कहलाती है। यह संधि क्या कहलाती है? बनारस, बनारस की संधि कहलाती है। ठीक है, अभी जो बनारस की संधि है इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि जो कड़ा और मानिकपुर जो है वो नवाब को वापस कर दिए जाएं। यही कड़ा और इलाहाबाद, इसमें कहा गया कि कड़ा कड़ा के जिले और इलाहाबाद, इलाहाबाद ये किसको वापस कर दिए जाएं? ये नवाब को वापस कर दिए जाएं। जो नवाब है, नवाब कौन है? नवाब की जब बात कर रहा हूं तो बादशाह ना याद करिएगा, नवाब है अवध का, और नवाब अवध का कौन है? शुजाउद्दौला। नवाब को दे दिए जाएं और इसके बदले नवाब क्या देगा? पचास लाख रुपए। कितने रुपए में? पचास लाख रुपए देंगे, रुपए में। तो पचास लाख रुपए में, फिफ्टी लाख रुपीस में वो जो इलाहाबाद और इलाहाबाद और कड़ा जो सत्रह सौ चौंसठ से पहले इन्हीं के पास ही था, जो मुगल के पास चला गया था अंग्रेजों के कहने पर, यानी अंग्रेज से राजस्व कलेक्ट करना चाहते थे, वो वापस इनको लेना है और उसके लिए पचास लाख रुपए ये वॉरेन हेस्टिंग्स को हर्जाना भर रहे हैं। तो इस तरीके से वॉरेन हेस्टिंग्स ने पचास लाख रुपए के बदले में कड़ा और इलाहाबाद इनको वापस बेच दिया। इतना ही नहीं, नवाब ने यानी कि शुजाउद्दौला ने रुहेलों के विरुद्ध कंपनी की सहायता का वचन दिया। दूसरा पॉइंट क्या हुआ? एक तो संधि का यह पॉइंट हुआ, दूसरा पॉइंट क्या हुआ? दूसरा पॉइंट यह हुआ कि नवाब ने रुहेलों के विरुद्ध, रुहेलों, रुहेलखंड के जो शासक हुआ करते थे उनके, रुहेलों के विरुद्ध कंपनी का साथ, कंपनी कौन? कंपनी का साथ देने की बात कही, ईस्ट इंडिया कंपनी। और इसके लिए क्योंकि कंपनी का साथ देगा, कौन देगा? नवाब। यानी नवाब की सेना कंपनी को अपनी सैन्य सहायता देगी तब जब कंपनी रुहेलों के ऊपर आक्रमण कर रही होगी। इसके लिए कंपनी ने, इसके लिए कंपनी ने चालीस लाख रुपए दिए, चालीस लाख रुपए दिए। किसको दिए? नवाब को दिए। तो पचास लाख इधर से नवाब के गए, ये दो जिले आए, उधर से चालीस लाख रुपए ले लिए कंपनी से, क्योंकि कंपनी चाहती थी कि वो रोहिलखंड वाले इलाके पे कब्जा करे। और जब ये सारी चीजें हो गई तो शुजाउद्दौला ने गेम किया। शुजाउद्दौला ने सत्रह सौ चौहत्तर में, सेवनटीन सेवेंटी फोर में नवाब ने, नवाब लिख रहा हूं तो आप समझ जाइए कि उस समय नवाब शुजाउद्दौला है, इसने रुहेलखंड पर आक्रमण कर दिया। किस पे आक्रमण कर दिया? रुहेलखंड पे आक्रमण कर दिया, क्योंकि रुहेलखंड पे ब्रिटिशर्स तो आक्रमण करना चाहते ही थे, तो इसने रुहेलखंड पे पहले आक्रमण कर दिया। और आक्रमण करके आ, मीरनपुर कटरा नाम की एक जगह है, वहां पर रुहेल सरदार से इसकी युद्ध हुआ। मीरनपुर, मीरनपुर कटरा, यहां पर रुहेला सरदारों से इसका युद्ध हुआ। हाफिज रहमत खान जो है उस समय, हाफिज रहमत खान जो है वो इस समय ये सरदार हुआ करते थे। किसके? रुहेलों के सरदार थे। तो इनका और नवाब का युद्ध होता है जिसमें ये हाफिज खान हार जाता है और मारा जाता है, और रुहेलखंड जो है वो किसका हिस्सा बन जाता है? अवध का हिस्सा बन जाता है। तो अब रुहेलखंड में अवध भी शामिल है। समझ में आ गई यहां तक बात? लेकिन इसी समय एक घटना और भी है कि ये ज्यादा समय तक इन सब चीजों को एंजॉय नहीं कर सका। 1775 में, 1775 में इसकी जो है क्या हो गई, मृत्यु हो गई। शुजाउद्दौला मारा गया या उसकी डेथ हो गई। लेकिन उससे पहले अवध में रोहिलखंड जो है वो शामिल हो चुका है। तो एक बड़ा साम्राज्य जो था वो थोड़ा सा और विस्तृत हो गया, और इस तरीके से आप देखेंगे कि अब का जो अवध है, अब का जो अवध है, उस अवध में जो फर्रुखाबाद के आसपास के जो प्रोविंसेस हैं, जो रुहेलखंड के जो प्रोविंसेस हैं, वो सब इसमें जुड़ गए। और इन सब जगहों को अब एंजॉय करेगा इसका बेटा, इसका नाम है आसफुद्दौला। 1775 से सत्रह सौ सत्तानवे तक, 1775 से सत्रह सौ सत्तानवे तक अगला अवध का नवाब बना आसफ उद दौला। आसफुद्दौला जो है ये कौन है? आसफुद्दौला जो है ये शुजाउद्दौला का बेटा है। किसका बेटा है? शुजाउद्दौला का। शुजाउद्दौला जो अभी 1775 में जिसकी डेथ हो गई, इसका ये क्या है? बेटा है। ठीक है, तो शुजाउद्दौला का बेटा जो है वो आगे शासन चला रहा है। अब इसके बारे में इंपॉर्टेंट, अभी यहां तक जो है आपको ध्यान रखना है। जरा देखिए मैंने क्या क्या चीजें यहां पर यहां तक बता दी, एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, नहीं तो आप सारी चीजें भूल जाओगे। जरा देखो, अवध जो है मोहम्मद शाह रंगीला जो मुगल बादशाह है उसके समय में बुरहानुल मुल्क यानी कि सादत खान जो है वो स्वायत्त राज्य को स्टैब्लिश कर रहा है, और उस समय उसने प्रारंभिक राजधानी रखी है फैजाबाद। लेकिन मैंने बताया था बाद में चल करके अवध की राजधानी लखनऊ हो जाती है। यहां तक हमें आना है, ठीक है। तो जो फैजाबाद है इसको राजधानी बना करके इसने धीरे धीरे करके अपने आप को स्टैब्लिश किया है। 1772 में अवध की गवर्नरशिप मोहम्मद शाह रंगीला से इस सादत खान को मिली। सादत खान के बाद आगे आप देखोगे सादत खान ने तमाम जो अवध में आ, इनडिसिप्लिनरी मैटर्स जो हुआ करते थे उनको सॉल्व किया है, उसको सही किया है, डिसिप्लिन वहां पर मेंटेन किया है, अनुशासन वहां पर मेंटेन किया है, राजस्व प्रणाली ठीक करी है, किसानों के साथ अच्छे संबंध रखे हैं, धार्मिक सौहार्द रखा हुआ है, ये सब चीजों के साथ में अवध को ठीक ठाक तरीके से व्यवस्थित। और जब नादिर शाह का आक्रमण हुआ तो उस समय जो है दिल्ली के साथ इसके संबंध बिगड़ गए। आगे चल करके सादत खान की मृत्यु के बाद उसका जो दामाद है वो गद्दी पर बैठा, सफदरजंग, जो कि भतीजा भी है इसका। वो सफदरजंग ने थोड़ा सा अपने आप को विस्तार करने का कार्य किया। उसने भी रोहिलखंड के ऊपर कब्जा करने की बात की, लेकिन उस समय वो असफल रहा था। यानी अवध के टारगेट में हमेशा से रोहिलखंड रहा। अहमद शाह अब्दाली वगैरह के यहाँ पर आपको देखा कि आक्रमण हो रहे हैं बार बार, और इसने अहमद शाह का साथ दिया है अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ, ठीक है। तो सफदरजंग को इसी वजह से यहाँ पर वजीर बना दिया गया। और सफदरजंग ने अपने आप को जो दूसरी शक्तियां थीं, जो मराठा वगैरह जो शक्तियां थीं, उनसे आ, मतलब बराबरी करने के लिए इनसे क्या करी, संधि करी। संधि जो है थोड़ी सी नुकसानदायी हुई, पेशवाओं ने इनको धोखा दिया अंततः हमने देखा, और इस धोखे के कारण ही इसके बाद जो इसका बेटा जो बैठा उसने पेशवाओं का साथ नहीं दिया। और उसका जो बेटा था वो कौन था, शुजाउद्दौला था। शुजाउद्दौला ने शाह आलम का साथ दिया। शाह आलम निर्वासित कर दिए गए थे अपने वजीर के द्वारा। फिर शाह आलम जो है वो शुजाउद्दौला की सहायता से गद्दी पाते हैं। फिर शाह आलम, शुजाउद्दौला और अवध सॉरी मीर कासिम जो है, इनकी तिकड़ी जो है अंग्रेजों से युद्ध करती है, है ना। तो इन सब का परिणाम ये होता है कि ये सारे लोग हार जाते हैं और उस संधि में अवध भी हारता है। अवध को अपने कुछ प्रोविंसेस जो है वो खोने पड़ते हैं, लेकिन उन प्रोविंसेस को ये वॉरेन हेस्टिंग्स से खरीद लेता है पचास लाख रुपए देकर के, और फिर वो रुहेलों के ऊपर आक्रमण करके रुहेलखंड को अवध में मिला लेता है। और इन सब के समय में जो राजधानी है वो राजधानी कौन है, वो राजधानी है फैजाबाद। इसी राजधानी को, जो फैजाबाद अभी तक राजधानी है, इस व्यक्ति ने राजधानी जो है वो परिवर्तित की। राजधानी परिवर्तित करके फैजाबाद से फैजाबाद से राजधानी इसने क्या कर दी, लखनऊ कर दी, ठीक है। तो अवध की राजधानी लखनऊ बनाने वाला व्यक्ति कौन है, ये आसफुद्दौला है। ये बात हमको ध्यान रखनी है। 1775 में ये काम इसने किया है। 1775 में इसने अवध को राजधानी बना दिया है। और इसी समय इसने ब्रिटिशर्स के साथ में कुछ संधि करी है। इसको बोला जाता है फैजाबाद की संधि। इसको क्या बोला जाता है, फैजाबाद की संधि। फैजाबाद की संधि। और ये फैजाबाद की संधि कब हो रही है, 1775 में हो रही है। किनके साथ हो रही है, अंग्रेजों के साथ, अंग्रेजों के साथ, ठीक है। इतना पॉइंट समझ में आ रहा है।
अब ये जो संधि हो रही है, इस संधि में है क्या? पहला शर्त यह है कि जो बनारस है, बनारस, पहली संधि यह है कि जो बनारस है, बनारस पर अंग्रेजों की सर्वोच्चता को स्वीकारा जाए। तो इसने बनारस पर अंग्रेजों की सर्वोच्चता, अंग्रेजों की सर्वोच्चता को स्वीकारा, सर्वोच्चता को स्वीकारा, स्वीकार किया इसने। और इस तरीके से जो बनारस का जो क्षेत्र है वो ब्रिटिशर्स के पास चला गया। दूसरी संधि ये थी कि अंग्रेज जो हैं, यानी कि अंग्रेजों ने अवध की जो बेगम थी उनके पास बहुत संपत्तियां थी, उनकी संपत्ति की सुरक्षा की गारंटी अंग्रेजों ने दी। इसके बदले में अंग्रेजों ने इसके बदले में क्या किया, अंग्रेजों ने जो अवध की बेगमें थीं, अवध की बेगमों की संपत्ति, संपत्ति जो है उसकी सुरक्षा की गारंटी दी, उसकी सुरक्षा की क्या दी, गारंटी। यानी कि ब्रिटिशर्स जो है इसको सुरक्षित करेंगे, ये बात यहां पर गारंटी में दी गई। लेकिन यही वाली जो संधि है ना, दूसरी वाली, यही वाली जो शर्त है, ये आगे चल करके 1781 में बदल गई। 1775 में संधि हुई है, लेकिन 1781 में इसका दुरुपयोग किया गया, 1781 में। और किसने किया? वॉरेन हेस्टिंग्स ने किया, वॉरेन हेस्टिंग्स ने। और वॉरेन हेस्टिंग्स ने एक ब्रिटिश अधिकारी को भेजा जिसका नाम था जॉन मिडल्टन। क्या नाम था? जॉन मिडल्टन। इस जॉन मिडल्टन से कहा कि आप अवध की बेगमों की संपत्ति को लूट कर ले हैं। तो संधि का उल्लंघन हुआ। जॉन मिडल्टन अवध की बेगमों के धन को जो है वो लूट लेता है, उनके साथ अभद्र व्यवहार करता है। और आपने सुना होगा कि वॉरेन हेस्टिंग्स वो पहला प्रशासनिक व्यक्ति है, भारतीय प्रशासनिक व्यक्ति है जिसके ऊपर महाभियोग चलाया गया था। महाभियोग जब ये सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के बाद लंदन वापस गया था तो इसके ऊपर महाभियोग चलाया था, बार्क ने चलाया था। महाभियोग चलाने वाले जो न्यायाधीश थे उसका नाम क्या था? बार्क था या बर्क था। तो बर्क ने वॉरेन हेस्टिंग्स के ऊपर तकरीबन सात आठ साल का महाभियोग चलाया था। उस महाभियोग में महाभियोग का एक कारण जो था वो ये भी था कि इसने जो अवध की बेगम है उनके साथ में दुर्व्यवहार किया है और वहां लूटपाट की है या करवाई है। हालांकि बाद में सब चीजों से ये आरोप मुक्त होता रहा। दूसरे आरोप भी लगे हुए थे इसके ऊपर कि बंगाल को इसने लूट रखा है, तमाम सारे दूसरे आरोप भी लगे थे।
खैर, ये पॉइंट इसी के समय का है और इसी संधि का है। अब एक पॉइंट और आपको लिखना है जो आ, आ, क्या नाम है, आसफुद्दौला से बहुत ही ज्यादा संबद्ध है, या फिर एक पॉइंट है जो आपको याद रखना है। आप लोगों ने लखनऊ में इमामबाड़ा के बारे में सुना होगा। इमामबाड़ा सुना है? कितने लोग लखनऊ से हैं भाई बताइए, कितने लोग लखनऊ से हैं और इमामबाड़ा घूमने गए हैं? इमामबाड़ा की खासियत यह है कि बिना पिलर के बनी हुई है इसकी छत। इसकी छत को किसी पिलर से बीच में टिकाए नहीं, बहुत बड़ी छत है, बीच में कोई आधार नहीं दिया गया, इसकी स्पेशलिटी है। उस समय इस तरीके की टेक्निक काम की है। तो आसफुद्दौला ने सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में मुहर्रम मनाने के लिए, मुहर्रम मुहर्रम मनाने के लिए सत्रह सौ चौरासी में ईमानदाड़ा की इमा, इमामबाड़ा जो है उसको बनवाया। तो इमामबाड़ा बनवाने वाला व्यक्ति है ये, थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज है तो आपको ध्यान ध्यान रखनी, नवाबी से अलग चीज मैंने एक बता दी। खैर, आगे चल करके इसकी मृत्यु के बाद इसका बेटा जो वजीर अली है वो गद्दी पर बैठा। लेकिन जब बेटा वजीर अली गद्दी पर बैठा तो इसी आसफुद्दौला का एक भाई था जिसका नाम था सादत अली खान। वो सादत अली खान ने इसके बेटे की हत्या कर दी और स्वयं सादत अली खान जो है वो बंगाल का नवाब बन बैठा। सादत अली खान ने अंग्रेजों का साथ लिया और आपने सर जॉन शोर का नाम सुना होगा। तो सर जॉन शोर जो हैं वो ब्रिटिशर है जिसकी सहायता से इसने इलाहाबाद जो है ये सर जॉन शोर को दिया है और नवाबी जो है वो पाली है, और इसी अंग्रेज ने इसे राजा की उपाधि भी दी। हालांकि आगे चल करके तकरीबन 1801 में सहायक संधि जो है अवध के ऊपर लागू करी गई और वेलेजली की जो सहायक संधि है, जैसे हैदराबाद सहायक संधि में चला गया था, उसी तरीके से 1801 के आसपास 1801 के आसपास इसके ऊपर भी सहायक संधि सहायक संधि जो है वो आरोपित कर दी गई। तो इस तरीके से ये अवध जो है ये अंग्रेजों के हाथों में चला गया, पूरी तरीके से अंग्रेजों के हाथों में चला गया। अब ये सहायक संधि जो है वो मैंने आपको बताया कि सादत खान के समय में हुई। सादत खान, सादत खान सेकंड के रूप में इसको जानेंगे, क्योंकि पहला वाला सादत खान जो है जिसने बुरहानुल मुल्क की उपाधि धारण करी है और अवध को स्टैब्लिश किया, ये वो नहीं है, ये दूसरा है, ये सेकंड के नाम से जाना जाएगा इतिहास में। तो ये जो सहायक संधि है मैंने बताया इसके द्वारा जो है अवध जो है वो चला गया ब्रिटिशर्स के पास में, और सहायक संधि की इसने शर्तें मानी ही मानी, इसके साथ दूसरी शर्तें भी मानी। सहायक संधि तो मानी ही मानी, इसके अलावा सहायक संधि में बेसिकली क्या था कि आपको जो अपनी सैन्य जो जो सेना है खुद की नहीं रखनी है, ब्रिटिश सेना रहेगी, लेकिन उस ब्रिटिश सेना का खर्च जो है वो राजा उठाएगा। बेसिकली ये सहायक संधि थी और इसके बदले में ब्रिटिशर्स आपको प्रोटेक्शन देंगे। लेकिन इस सहायक संधि को मानने के अलावा जो रुहेलखंड इसके पूर्वजों ने हासिल किया था, रुहेलखंड, जो इसके पूर्वजों ने हासिल किया था। इसके अलावा गोरखपुर, इसके अलावा गंगा यमुना, गंगा यमुना दोआब, गंगा यमुना का जो दोआब है वो जो सब आया करता था, मतलब इधर गंगा यमुना का दोआब मान लीजिए आप पूरा इधर इलाहाबाद से लेकर के इधर वाला जो प्रांत है आगरा तक जो आता है, ये इसका जो मध्यवर्ती भाग है ये सब जो है ब्रिटिशर्स को दे दिया इसने। यानी सहायक संधि तो एक्सेप्ट हुई हुई और ये सब किसके पास चले गए, ये सब प्रांत भी अंग्रेजों के पास चले गए। अंग्रेजों ने इसको अपने अधिकार में ले लिया। वॉरेन हेस्टिंग्स से, वॉरेन हेस्टिंग्स ने इसको राजा की उपाधि दी, बिल्कुल मुगलों से पृथक करके, लेकिन इसके बदले वॉरेन हेस्टिंग्स ने पैसा लिया। तो इस तरीके से ये वो नवाब हैं अब जो डिक्लाइन की ओर ले जा रहे हैं अवध को। इसके बाद अगर हम देखें तो इनके बाद में जो सादत खान है, इनके बाद में आगे के जो राजा हैं वो बिल्कुल अयोग्य हैं। गयासुद्दीन हैदर अली जो है इसके बाद राजा बना, वो भी कुछ काम का नहीं रहा। उसके बाद उसने उसको उसने भी जो है वॉरेन हेस्टिंग्स से बादशाह की उपाधि ली, वॉरेन हेस्टिंग्स से उससे भी उससे पैसा लिया। नसीरुद्दीन हैदर जो है बाद में राजा बना, फिर बाद में मोहम्मद अली शाह जो है वो राजा बना। मोहम्मद अली शाह के बाद अमजद अली शाह जो है, अमजद अली खान जो है वो राजा बना। और अमजद अली खान के बाद में अंत में जाकर के वाजिद अली शाह अठारह में वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह ये जो है अंतिम नवाब बनते हैं, अंतिम नवाब। अवध को इसके बाद नवाब नहीं मिलेगा। अंतिम नवाब जो है जो गद्दी पर बैठा वो था वाजिद अली शाह सत्रह सौ अठारह सौ सैंतालीस में। अठारह सौ सैंतालीस से लेकर के आपको मालूम है कि अठारह सौ सत्तावन का युद्ध हुआ, उससे पहले ही अठारह सौ छप्पन तक ही इनका शासनकाल रहा और समाप्त हो गया, क्योंकि अठारह सौ छप्पन में इनके ऊपर कुशासन का आरोप लगाया। अठारह सौ चौवन में आ, आ, अब देखिए लॉर्ड डलहौजी के बारे में आपने सुना होगा। लॉर्ड डलहौजी ने आउट्रम से रिपोर्ट तैयार करवाई। अठारह सौ चौवन में आउट्रम ने अठारह सौ चौवन में आउट्रम जो है आउट्रम जो है उसने रिपोर्ट तैयार करी। रिपोर्ट में बताया गया कि अवध जो है बहुत ज़्यादा कुशासित हो चुका है। कुशासित का मतलब सही तरीके से उसको नहीं चलाया जा रहा है, कुप्रबंधन का आरोप लगाया, कुशासन का आरोप लगाया, और इस आरोप को लगा करके अवध को हड़प लिया गया, अवध को हड़प लिया गया। और अड़प अवध को हड़प करके अंग्रेजी जो शासन है उसमें मिला लिया गया। चार फरवरी अठारह सौ छप्पन, चार फरवरी अठारह सौ छप्पन को क्या हुआ, अवध को हड़प लिया गया और ब्रिटिश शासन में मिला लिया गया। किसके द्वारा? डलहौजी के द्वारा।
डलहौजी की जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स थी वो लगी। हालांकि डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में बहुत सारे राज्यों को हड़पा था, सतारा, संभलपुर, बरार, जैतपुर, उदयपुर, करौली, झांसी और अब अवध। इस तरीके से इन सब प्रोविजंस को ध्यान में रखते हुए आपने देखा कि फिर अट्ठारह सौ सत्तावन की फाइनली जो है वो क्रांति हो जाती है। और अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के होने के बाद आपको मालूम है कि भारत में ये नवाबशाही और मुगल सल्तनत, क्योंकि मुगल बादशाह जो थे उनको तो भेज दिया गया था, इनको भी देश निकाला हो गया था, इनको कलकत्ता भेज दिया गया था देश निकाल करके पेंशन पे अठारह सौ छप्पन में ही। अवध को हड़प लिया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और इस क्रांति के बाद आपने देखा कि देश में कंपनी का शासन समाप्त होकर के जो ब्रिटिश शासन है, ब्रिटिश जो क्राउन का जो शासन है वो लागू हो जाता है। ब्रिटिश क्राउन के शासन के लागू होने का मतलब यह हुआ कि अवध अवध सब गए। तो ये मैंने आपको आज अवध की कहानी यहां पर दिखाई, सुनाई और बताई, और आई होप कि आपको अवध की इस स्टोरी के बारे में बहुत अच्छी तरीके से चीजें समझ में आई होंगी। कैसे अवध राज्य का उदय हुआ, किन किन शासकों ने इसको आ, अपने साम्राज्य में कह सकते हैं कि बहुत अच्छा स्थान दिया, और किस तरीके से अवध जो है वो डिक्लाइन की ओर बढ़ गया, फाइनली कैसे अठारह सौ सत्तावन की तरफ बढ़ा। तो 1720-22 से लेकर के सत्रह सौ अठारह सौ सत्तावन या अठारह सौ छप्पन तक की जो पूरी कहानी है, उसके बीच में होने वाले जो नवाब हैं वो मैंने क्रमशः आपको बताए हैं। आप इसको कॉपी में बढ़िया से नोट डाउन करिएगा। जो चीज़ आपको समझ में ना आए आप हमसे पूछिएगा ज़रूर, यहाँ पर हम उसका जवाब देंगे आ, आ, अगले सेशन में जब आएंगे। जैसे आज के सेशन मैंने आपको ये परंपरा की शुरुआत करते हुए दिखाया है। और हाँ, जो मेंस के जो आंसर्स हैं वो आप हमें भेज सकते हैं इस टेलीग्राम पर। इस टेलीग्राम पर इस लेक्चर का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। आप हमसे सोशल मीडिया में भी जुड़ सकते हैं इसी नाम से। और आप हमें जो है अपना जो मेंस का जो क्वेश्चन शुरुआत में, लेक्चर के शुरुआत में मैंने आपसे पूछा है, उस क्वेश्चन का आंसर लिख करके virad dubey, ठीक है, क्या नाम है, V I R A D dot Dubey at the rate study I Q dot com, study I Q dot com, इस पर ईमेल भी आप हमें कर सकते हो, ठीक है, इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हो। पीडीएफ बना करके भेजना, तभी मैं उसको सही तरीके से जांच पाऊंगा। और इस सारे संदर्भ में जब ये हमारा यूनिट खत्म होगा, अध्याय जब खत्म होगा, तो हम जो ये मेंस के क्वेश्चंस हैं इसकी आंसर राइटिंग भी आपको करके दिखाएंगे और बताएंगे कि आपके किन किन लोगों में किस किस तरीके के आंसर राइटिंग में क्या क्या दिक्कत है। तब तक आप लोग और आंसर राइटिंग्स लिख करके भेजिए। इस प्रश्न के जो लोग नहीं लिख करके भेज पाए अभी तक, जो मैंने सेशन की शुरुआत में आपको दिखाया था, लेक्चर में जाइएगा, वहां से देख करके भेजिएगा। तो भाई आज के सेशन में फिलहाल इतना ही, मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।